Hello friends, welcome to my channel. इस video में हम Zoology का second year का जो syllabus है उसको कंटिन्यू करेंगे, यानी कि सेमेस्टर फोर का जो syllabus है उसे डिस्कस करेंगे। सो सेमेस्टर फोर में भी अगेन थ्री पेपर होंगे, four zero one, four zero two, four zero three, और हर पेपर के ऊपर से थियोरी के ऊपर से प्रैक्टिकल का पेपर होगा। सो तीन पेपर प्रैक्टिकल्स के होंगे। सो पेपर फोर ज़ीरो वन है वो अगेन सेमेस्टर थ्री के बाद कंटिन्यू होगा, यानी कि वो है non chordates evolution and economic zoology के बारे में, जिसमें फोर यूनिट इंक्लूडेड है। फर्स्ट यूनिट जो है उसमें क्लासिफिकेशन के बारे में, यानी कि आपने फाइलम्स जो पढ़े आगे प्रोटोजुआ से लेके एनालिडा तक, उसके बाद कंटिन्यू होगा आर्थ्रोपोडा, मॉलिस्का, एकाइनोडर्मेटा एंड हेमिकॉर्डेटा, उसको सब क्लास तक विथ एग्जाम्पल्स आपको स्टडी करना है। Then unit to जो है उसमें सिस्टमिक स्टडी के लिए पाइला दिया गया है, जिसके आपको external character, systemic position, different system like digestive, respiratory, blood vascular, excretory, nervous and reproductive, उसके बारे में थियोरेटिकल पढ़ना है। Then unit three is about evolution and adaptation. तो उसमें इवोल्यूशन के एस्पेक्ट थ्रू आपको कुछ टॉपिक दिए गए हैं, like analogous and vestigial organs, connecting link, reversion, protective coloration and mimicry. So in evolution and adaptation के बारे में इन शॉर्ट आपको इसमें पढ़ना है। Then unit four is about the economic zoology. तो सेमेस्टर थ्री में आप वर्मी कल्चर एंड सेलीकल्चर के बारे में पढ़ते हो, यहाँ पर आपको डेयरी फार्मिंग एंड एपीकल्चर के बारे में पढ़ना होता है। उसके बाद इसके बेस पर जो पेपर, प्रैक्टिकल पेपर है उसकी बात करें तो अगेन यहाँ पर जो आपको एग्जाम्पल दिए गए होंगे उसको आपको स्पेसिमेन पर से आइडेंटिफाई करके और विथ रीज़न क्लासीफाई करना होता है। Then second practical is based on theoretical में जो यूनिट टू है पाइला उसके बेस पर होगा। सो उसकी माउंटिंग और जो सिस्टम्स है उसको आपको चार्ट्स थ्रू समझना है। उसके बाद थर्ड जो है उसका कलरेशन एंड मिमिक्री को समझने के लिए आप म्यूज़ियम के स्पेसिमेन थ्रू या फोटोग्राफ्स के थ्रू या चार्ट्स या मॉडल्स उसके ऊपर से आपको मिमिक्री और कलरेशन समझना है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है। And fourth one is about economic zoology. तो डेयरी फार्मिंग एंड एपीकल्चर, तो अगेन आपको डिपेंड्स करता है कि आपकी कॉलेज प्रैक्टिकल किस तरह से कराती है, या तो फील्ड में ले जाकर या फिर एक्सपर्ट के थ्रू या फिर वीडियोग्राफी या फिर फोटोग्राफी के थ्रू आप इसे समझोगे। पेपर फोर ज़ीरो टू की बात करें तो वो होगा कॉर्डेट्स एम्ब्रियोलॉजी एंड ऑस्टियोलॉजी के बारे में। सो फोर यूनिट इंक्लूडेड है। यहाँ पर रेस्ट ऑफ दी कॉर्डेट्स के जितने भी फाइलम हैं, यानी कि रेप्टाइल्स, एव्स एंड मैमल्स, उसको आपको सब क्लास तक पढ़ना है, जिसका क्लासिफिकेशन मैंने ऑलरेडी अपनी चैनल पर शेयर किया हुआ है। Then unit two is about animal type study, तो उसके लिए आपको यूरोमेस्टिक्स दिया गया है जो रेप्टाइल्स का एग्जाम्पल है।
Then unit three is about embryology, तो उसमें आपको कुछ टॉपिक्स पढ़ने हैं एम्ब्रियोलॉजी के, like different types of eggs, cleavage pattern, development of frog up to neurulation and frog में मेटामॉर्फोसिस एम्ब्रियोलॉजिकली पढ़ना है। And unit four is osteology. Semester three में भी आपको ऑस्टियोलॉजी ही रहा है, जिसमें आप कंपेरेटिवली गर्डल्स के बारे में और जो स्कल है उसके बारे में पढ़ते हो। यहाँ पर आपको कंपेरेटिवली क्या पढ़ना है, fore limbs, hind limbs and vertebral column, इतनी चीज़ों को आपको कंपेरेटिवली पढ़ना है। उसके बाद प्रैक्टिकल्स की बात करें तो यहाँ पर अगेन जो आपको एग्जाम्पल दिए है उसको स्पेसिमेन पर से क्लासीफाई करना है विथ रीज़न। यूरोमेस्टिक्स के डिफरेंट सिस्टम, उसको आपको फोटोग्राफ्स, वर्किंग मॉडल्स या परमानेंट स्लाइड के थ्रू समझना है। देन एम्ब्रियोलॉजी को आपको परमानेंट स्लाइड पर से ऑब्जर्व किया जाता, ऑब्जर्व करते हो आप इसमें, लाइक अनक्लीवेड एग है, two cell stage, four cell stage, eight cell stage, और जिसकी परमानेंट स्लाइड नहीं होती है उसको आपको चार्ट्स के थ्रू समझाया जाता है। देन ऑस्टियोलॉजी, तो उसको भी कंपेरेटिवली चार्ट पर से समझाया जाएगा, fore limbs, hind limbs and vertebral column जो भी है उसको। Then paper four zero three is about biochemistry and animal physiology. Semester three में भी वही था, यहाँ पर कंटिन्यू थोड़ा डीप में होगा, यानी कि प्रोटीन्स का आपने मतलब इंट्रोडक्शन और उसका जनरल देखा कैरेक्टर्स। यहाँ पर आपको उसका क्लासिफिकेशन यानी कि उसमें सिंपल टाइप के प्रोटीन्स, कॉन्जुगेटेड टाइप के प्रोटीन्स, डिराइव्ड प्रोटीन्स, इस सबको डिटेल में समझना है। उसके बाद इनके स्ट्रक्चर यानी कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी जो है उसको भी डिटेल में समझना है। और मेटाबॉलिज्म में डीएमिनेशन, ट्रांसएमिनेशन, ऑर्निथिन साइकिल और प्रोटीन मेटाबॉलिज्म का हार्मोन कंट्रोल, ये आपको स्टडी करना है। Unit two is about lipid, तो लिपिड का अगेन क्लासिफिकेशन होगा और मेटाबॉलिज्म की बात करें तो लिपिड के मेटाबॉलिज्म के साथ जितनी भी साइकिल्स जुड़ी हुई है, लाइक बीटा ऑक्सीडेशन है, ओके, ग्लिसरॉल मेटाबॉलिज्म है और लिपिड मेटाबॉलिज्म का जो हार्मोनल कंट्रोल है उसको आपको स्टडी करना है। Unit three is about nervous coordination and unit four is about excretion and osmoregulation, right. तो यहाँ पर आपको एक्सक्रेशन की जो प्रोसेस है उसको डिटेल में समझना है, लाइक यूरिन फॉर्मेशन है, हार्मोन कंट्रोल किस तरह से होगा, then osmoregulation fresh and marine waters में, और डिफ्यूज़न एंड जो डोनेंस इक्विलिब्रियम है उसको पढ़ना होता है। उसके बाद इसके प्रैक्टिकल की बात करें तो बेस्ड ऑन पेपर 403 यहाँ पर बायोकेमिस्ट्री और एनिमल फिजियोलॉजी के प्रैक्टिकल्स है। तो फर्स्ट जो है उसमें आपको, आप जो यूरिन फॉर्मेशन की प्रोसेस पढ़ते हो, राइट, तो उसके बेस पर यहाँ पर आपको होता है प्रैक्टिकली परफॉर्म करना होता है यूरिन में नॉर्मल और एबनॉर्मलिटी को चेक करने के लिए। सो, वो होगा। सेकंड जो है उसमें आपको sensory organs like human eye and ear उसको वर्किंग मॉडल के थ्रू पढ़ना होता है and different types of nerve cells के बारे में। एंड थर्ड वन प्रैक्टिकल्स जो है उसको चार्ट के थ्रू समझना होता है, लाइक इसमें जितनी भी साइकिल्स है, डीएमिनेशन है, ट्रांस मतलब मेटाबॉलिज्म की सारी process, ornithine cycle, hormonal control of protein metabolism से लेकर के osmoregulation in fresh and marine water, ये सारे टॉपिक्स आपको कवर करने हैं।
सो इस तरह से यहाँ पर, अ, पेपर 403 जो है वो ख़त्म होता है। अब इनकी रेफरेंस बुक्स के बारे में बात करें तो सेमेस्टर 3 और 4 की कंबाइनली बात करेंगे हम यहाँ पर। तो पेपर 301 एंड 401 है, तो उसके लिए अगेन, अ, यहाँ पर मैं मेंशन करूँगी, बुक रिकमेंड करूँगी। अ, 6 नंबर की जो बुक है that is modern text book of zoology invertebrates, अ, जो लिखी गई है आर एल कोटपाल के द्वारा, जो रस्तोगी पब्लिकेशंस, अ, से पब्लिश हुई है। और, अ, दूसरी एक जॉर्डन वर्मा के, अ, द्वारा लिखी गई बुक्स हैं, उनमें भी बहुत इजीली और अच्छे से समझ में आ जाए इस तरह से, अ, वो बुक में सारे टॉपिक्स कवर हो जाते हैं दोनों में। और दूसरी एक आती है सारस पब्लिकेशन की, उसमें बहुत ही ईजी लैंग्वेज में छोटे टॉपिक्स और शॉर्ट मतलब के टॉपिक्स में आपको सम-, समझ में आ जाए इस तरह से लिखा हुआ होता है। और वो अमेज़ॉन पर भी अवेलेबल है और उसकी प्राइस भी ज़्यादा नहीं होती है। Then paper three zero T and two and four zero two की बात करें तो इसमें भी अगेन इसी तरह से होता है, अ, कि जो रस्तोगी पब्लिकेशन की प्रोफेसर आर एल कोटपाल के द्वारा लिखी गई modern text book of zoology है, अ, वो अवेलेबल है, जिनमें कॉर्डेट्स के बारे में सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, और जॉर्डन वर्मा वाली बुक भी और सारस पब्लिकेशंस की वर्टिब्रेट्स की बुक भी। देन, अ, बायोकेमिस्ट्री के लिए बात करें 303 एंड 403 सैम, अ, दोनों ही सैम की बुक में, तो सारस पब्लिकेशन की बायोकेमिस्ट्री की जो बुक है वो बहुत ही अच्छी है। उसमें आपको इजी लैंग्वेज में, आसान भाषा में बहुत ही अच्छे से सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाएंगे with structure, cycles and all जितने भी इसमें टॉपिक्स दिए गए हैं वो इंक्लूडेड हैं। एम्ब्रियोलॉजी की बात करें तो उनमें भी सारस पब्लिकेशन की एम्ब्रियोलॉजी की अलग ही एक बुक है जिनमें सारे टॉपिक्स कवर होते हैं। अ, उसके बाद बात करें यहाँ पर तो दूसरी भी बहुत सारी आपको रेफरेंस बुक्स दी गई हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हो और आपकी लाइब्रेरी में भी वह इजीली अवेलेबल होगी। आई होप इट, uh, आपको हेल्पफुल रहा होगा ये video, एंड थैंक यू।